हेलो दोस्तों, welcome back. मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start हमारे सिक्स्थ फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs. कोई भी डाउट लगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर पीडीएफ चाहिए तो SVM tutors telegram पर हमारा चैनल है, उसको फॉलो करना, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती then description box में लिंक पड़ा हुआ है, उसको क्लिक कर लो, डायरेक्टली चैनल के साथ जुड़ सकते हो। अगर न्यू आए हो चैनल पर प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके, थोड़ी सी वीडियो देखो, अच्छी लगे तो कर देना। सो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर टर्की एंड सीरिया दोनों न्यूज़ में थे, क्यों? यहाँ पर 7.8 जो हमारी मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक दिखाई दिया, that's why जो हमारे हंड्रेड ऑफ पीपल की वहाँ पर डेथ हुई। सो हमारी संवेदनाएं हैं उनके लिए। सो हम कर तो कुछ नहीं सकते, लेकिन भी ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए अर्थ में। कोई भी हमारा ह्यूमन है, सभी की लाइफ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो that's why जो भी हुआ बुरा हुआ। सो करते हैं मेनली तो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी हमने कुछ देखना है। वहाँ पर तुर्की इसका नेम है, अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशन के द्वारा इसको अप्रूव कर दिया गया था। और कैपिटल अंकारा एंड जो करेंसी क्या है लीरा, और जो कॉन्टिनेंट कौन सा है इसका यूरोप एंड एशिया कॉन्टिनेंट, दोनों कॉन्टिनेंट में पड़ता है जी। ठीक है जी, यहाँ पर पूछ सकते हैं कौन से पेनिनसुला जो एशिया में है, कौन सा पेनिनसुला जो, जो हमारा यूरोप में है। जो देखिए अंतोलियन जो पेनिनसुला है जो वेस्टर्न एशिया में पड़ता है, वहाँ पर है जी तुर्की। एंड साथ ही में जो बाल्कन पेनिनसुला है साउथ ईस्ट यूरोप में, वहाँ पर इसका कुछ एरिया है। समझे बात भाई? अगर थोड़ा सा डीप जा रहे हो, मीन्स कि थोड़ा सा बड़े लेवल की तैयारी कर रहे हो, देन जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। देन सीरिया, इसकी कैपिटल डमास्कस एंड जो करंट जो हमारी कॉन्टिनेंट कौन सा है इसका एशिया। सो नेक्स्ट देखिए अब जी हमारा प्यारा भारत, अगर हम इसके जो वेस्ट की ओर जाएं, वहाँ पर आपको दो कंट्री दिखाई देंगी, टर्की एंड सीरिया। दोनों आपस में बाउंड्री शेयर करती हैं। ये रही तुर्की एंड यहाँ पर सीरिया। ऊपर की ओर क्या है यहाँ पर ब्लैक सी, और जो तुर्की है जो हमारा ब्लैक सी के साथ बाउंड्री शेयर करेगा। ऊपर की ओर यहाँ पर क्रीमिया है, क्रीमिया के यहाँ पर यूक्रेन है। इधर की ओर क्या है रशिया, अभी हाल ही में युद्ध चला हुआ था, समझे बात। और जी एट कंट्रीज थी पहले, उसके बाद में जी फोर जी सेवन हो गई थी। कब हुई थी? 2014 में। क्यों हुई थी भाई? जहाँ से रशिया को निकाला गया था क्योंकि उसने क्रीमिया रीजन को हथिया लिया था। ठीक है, सो दैट्स वाई। देखो अब यहाँ पर क्या है ब्लैक सी, इधर की ओर मेडिटेरियन सी, इधर की ओर कैस्पियन सी। सो आपको थोड़ा सा मैप का भी अंदाजा होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। जो ब्लैक सी कौन सा एरिया है, आपको अंदाजा लगाना मस्ट है आपके लिए, इंपॉर्टेंट है, समझे भाई। देन यहाँ पर सीरिया और इधर की ओर लेबनान और इसराइल, ये सभी कंट्रीज हैं। थोड़ा सा ओवरव्यू होना चाहिए आपको, क्योंकि जो देखो इंटरनेशनल लेवल पर जो कुछ हमारे कंसेप्ट हैं। अब देखो इसराइल ने क्या किया था, आयरन डोम, इनका जो डिफेंस सिस्टम है एक, ये यूज़ करते हैं आयरन डोम नाम का, जो कि अगेंस्ट दी हमास ग्रुप है उसके खिलाफ यूज करते हैं, जो कि यहाँ पर एक टेररिज्म, टेररिज्म एक्टिविटीज फैलाता है in the Israel. So iron dome को अभी जो इसराइल है किसको देने वाला था, ये देने वाला था यूक्रेन को। क्यों देने वाला था?
वो तो इनकी अलग बात है, लेकिन रशिया ने इनको क्या किया था, वॉर्न किया था। रशिया वॉर्न वॉर्न किया भी अगर आपने ऐसा किया देन हम क्या कर सकते हैं, जो सीरिया को क्या कर सकते हैं, कुछ इक्विपमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, देन आने वाले टाइम में आपको डिफिकल्टी होगी। इसराइल ने क्यों दिया था, जो ईरान है, ये ईरान के पास कुछ क्या है, इनके सिस्टम है भी जो अपने ड्रोन सिस्टम है जो रशिया को बेच रहे हैं। अगर ईरान डेवलप होगा इसराइल को खतरा, क्योंकि अगर ईरान में कल को न्यूक्लियर एनर्जी आ गई देन वो इसराइल पर अटैक करेगा। फर्स्ट बात, इन दोनों की नहीं बनती इसराइल एंड ईरान की। ईरान की बनती है रशिया के साथ, उसकी हेल्प करेगा। ईरान की अगर रशिया की हेल्प करेगा, रशिया की बनती नहीं यूक्रेन के साथ, ठीक है। सो मेनली इसराइल चाहता है ईरान को ख़त्म करना, रशिया चाहता है यूक्रेन को ख़त्म करना, लेकिन आपस में सभी कंट्रीज क्या चाहती हैं, एक दूसरे के साथ में अपने मनी कैसे कमा सकते हैं। जैसे अब यूएसए है, बहुत सा पैसा कमाएगा इससे, अगर युद्ध लगेगा ना सबसे ज़्यादा बेनिफिट कौन उठाएगा, हमारा, हमारा तो क्या यूएसए सबसे ज़्यादा बेनिफिट उठाता है उसका। तो चलते हैं अभी ज़्यादा मुद्दे से बढ़ कर हैं हम। देन इसरो, इसरो ने भी एमओयू साइन किया विद आईआईटी मद्रास के साथ। क्या करेंगे, एक ट्रेनिंग मॉड्यूल मीन्स कि ऐसा एक सिस्टम डेवलप करेंगे, वर्चुअल सिस्टम डेवलप करेंगे जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स हैं, जो पहले, पहले ही एक वर्चुअल रियलिटी के जरिए हमारे स्पेस को देख पाएंगे, उनके दिमाग में सेट हो जाएगा वहाँ पर कैसा हमारा एटमॉस्फेयर होगा, क्या हमने करना है, ठीक है। सो एक वर्चुअल रियलिटी के लिए आईआईटी मद्रास और इसरो के बीच में टाई अप हुआ, एमओयू साइन हुआ। अब इसरो के बारे में कुछ फैक्ट देख लीजिए। 15 अगस्त 1969 को ये बनाया गया था। ओके, सो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बेंगलुरु कर्नाटका में। जो इसके करंटली जो इसके चेयरमैन कौन है, एस एस सोमनाथ जी, ठीक है जी। तो ये तो इंपॉर्टेंट फैक्ट हुए जो उनके स्ट्रेटजी की हुई। देन कुछ हमारे जो मिशंस हैं, एक तो पहले देखो चंद्रयान 3 जो अभी हम लॉन्च करने वाले हैं। क्यों, यहाँ पर ना हमारा जो एक लैंडर पहुंचेगा on the surface of moon, and साथ ही में एक हमारा क्या होगा जो वहां पर रोवर होगा, लैंडर है रोवर, लैंडर क्या करेगा लैंड करेगा, रोवर क्या है वहां पर मूव करेगा, ठीक है जी। जो चंद्रयान 2 पहले फेल हो गया था, देन उसके बाद में चंद्रयान 3 को अब लॉन्च करेंगे। ये तो समझ में बात आई आपको। नेक्स्ट जो हमारा लैंडर था उसका नेम क्या था, विक्रम लैंडर। देन जो रोवर था उसका नाम हमारा प्रज्ञान रोवर, ठीक है। नेक्स्ट भाई अब देखो आदित्य एल वन जो हम सन की स्टडी के लिए भेजेंगे, कब भेजेंगे, जून जुलाई के मंथ में कह रहे हैं। नेक्स्ट शुक्रयान न्यूज में था, शुक्रयान हम वीनस की स्टडी के लिए पहले हमने 2024 में भेजना था इसको, लेकिन अब भेजेंगे 2031 में। नेक्स्ट शुक्रयान के बाद में यहाँ पर हमारा कौन सा मिशन है भाई, गगनयान।
ये क्या करेंगे हमारे जो ह्यूमन को, हमारे मैन तीन ह्यूमन को इंडिया से बिलोंग करते हैं जो उनको मून की सरफेस पर उतारेंगे। ठीक है जी, एक इंडिजीनियसली हमारा मिशन होगा। सो दैट्स वाई इम्पोर्टेंट है गगनयान हमारे ह्यूमन को on the surface of moon पर उतारने के लिए। कब करेंगे? 2024 में कह रहे हैं, लेकिन क्या पता। ठीक है, अब नेक्स्ट आईआईटी मद्रास, ये तो हमारा जो इसरो तो कंप्लीट हुआ, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, साथ ही में एक निसार, ध्यान में रखियो, नासा एंड इसरो का जो ज्वाइंट वेंचर है, एक सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे जो कि यहाँ पर हमारी अर्थ को ऑब्जर्व करेगी, सभी वाटर को, अर्थ के एटमॉस्फेयर को। Okay, then IIT Madras important institute अभी न्यूज़ में रहता है, बहुत से ये काम करता है। अभी हाल ही में आपको पता होगा बार ओस भारत ऑपरेटिंग सिस्टम इनके द्वारा ही डेवलप हुआ था, जो कि एक एंड्रॉयड के लिए होने वाला सिस्टम है। नेक्स्ट होमोसेप, ये क्या है, एक रोबोट था जो कि हमारे सीवरेज टैंक को क्लीन करने को लेकर। नेक्स्ट सिंधुजा, सिंधुजा क्या है जी, एक हमारी ओशन वेव एनर्जी को चेंज करेगा किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ये इंस्टॉल हुआ था in the Tuticorin port near the in the Tamil Nadu में। नेक्स्ट, ठीक है जी, समझ में बात आई आपको। देन हाइपरलूप टेक्नोलॉजी को लेकर टाई अप हुआ था विद दी हमारी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के साथ, कौन सी कौन, कौन अभी अश्विनी वैष्णव के साथ, समझे। देन उसके बाद में और इनको ये एक अवार्ड मिला था वार्टन क्यू एस री इमेजिन, ठीक है, ये अवार्ड मिला था इनको अभी हाल ही में, ठीक है, 2022 का। सो इंपॉर्टेंट है। सो नेक्स्ट अब चलते हैं डिजिटल इंडिया, जो मोबाइल बैंड लॉन्च हुई माइटी के द्वारा। माइटी क्या है? Ministry of electronics information technology के द्वारा। क्या करेगी? जो हमारे डिजिटल इंडिया के जो भी इनिशिएटिव हैं गवर्नमेंट की ओर से दिए गए हैं, कोई भी Aarogya Setu, CoWIN, digital locker, so इनके बारे में लोगों को अवेयरनेस फैलाने को लेकर स्टार्ट करेंगे। कहाँ से? फर्स्ट कौन सी सिटी है जहाँ से स्टार्ट करेंगे इसको? लखनऊ से। क्यों? यहाँ पर लखनऊ में हमारी जी जी ट्वेंटी की जो डिजिटल इकोनॉमिक वर्किंग ग्रुप की फर्स्ट मीट कहाँ पर होगी? लखनऊ में। दैट्स वाई वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। लोगों की जो पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए एक जन आंदोलन की तरह इसको स्टार्ट किया जाएगा। ठीक है, अब देखो भाई इंपॉर्टेंट क्या है जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी की मीट कहाँ पर हो रही है अब? 2023 में इंडिया में। तो पहले जो 2022 में कहाँ पर हुई थी? इंडोनेशिया में। ठीक है, नेक्स्ट भाई जी ट्वेंटी की जो कब से हमने प्रेसिडेंटशिप को संभाला, फ्रॉम दी फर्स्ट दिसंबर से लेकर थर्टी नवंबर 2023 तक इसको हम संभाल रहे हैं। अब सभी मीटिंग्स इंडिया में हो रही हैं, देन बहुत सी कंट्रीज यहाँ पर इंडिया में आएंगी भी। ठीक है, सो नेक्स्ट यहाँ पर एक हमारा एससीओ एससीओ ग्रुप की मीट भी कहाँ पर होगी? इंडिया में होगी 2023 में। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसमें नाइन कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं। जो लेटेस्ट कंट्री कौन सी बन चुकी है? ईरान बन चुकी है। समझे भाई? चलिए आगे। सो, अगर देखो इसके अंदर जो हमारी वाराणसी, जो हमारी एक कल्चरल एंड जो टूरिज्म कैपिटल बनी थी एससीओ की, साथ ही में जो इनकी एट वंडर लिस्ट आई थी उसमें हमारा स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात में है, उसको यहाँ पर इसके अंदर कंक्लूड किया गया, इंक्लूड किया गया था, कंसिडर किया गया था, ठीक है जी। एट वंडर लिस्ट में इसको ले, लिया गया था स्टैचू ऑफ यूनिटी को। नेक्स्ट अवार्ड्स हैं हमारे कुछ, उसके पहले देखो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ में थे, बुक थी हमारी ये बुक के लिए इनको अवार्ड मिला। मथुरा भूमि जो book of the year award इनको मिला, जहाँ पर डॉक्टर पैगी मोहन को, इनकी एक बुक है बैंटरर किंग एंड मर्चेंट, जो पोर्ट्रे करते हैं एवोल्यूशन ऑफ लैंग्वेज को as the outcome of migration, means के जो माइग्रेशन है उसके जरिए क्या है हमारी लैंग्वेज में तब्दीली आई है, उसमें चेंजेस आए हैं। सो, उसको लेकर थी ये बुक, उसके लिए इनको ये अवार्ड मिला। और कुछ और पर्सनैलिटीज़ हैं, जैसे देखो हमारी सत्य अकेडमी अवार्ड, सत्य अकेडमी अवार्ड मिले थे 2022 में, जो कि इंग्लिश की लिस्ट में किनको मिला था? अनुराधा रॉय को। अनुराधा रॉय को। उनकी एक बुक थी हमारी all the lives, all the lives we never, sorry sorry we never lived, जो हिंदी की फील्ड में मिला था किनको भाई? यहाँ पर हमारे बद्री नारायण को। उनकी एक बुक थी तुम्हारी के शब्द। ओके, एंड 2022 में एक हमारा बुक इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला था, किनको मिला था भाई? जो हमारी गीतांजलि श्री को, जिनके द्वारा एक बुक लिखी गई थी जिसका नेम क्या था? रेत समाधि। और इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट किया था इनके द्वारा, डेजी रॉकवेल के द्वारा। उनके द्वारा इस बुक का नेम क्या रखा गया था? Tomb of, tomb of sand. ठीक है, सो ध्यान में रखियो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं सभी जो हमारी बुक्स न्यूज़ में थी कुछ। नेक्स्ट, यहाँ पर हमारा फरवरी सिक्स को हमने सेलिब्रेट किया international day of zero tolerance for the female genital mutilation, जो मेनली ना फीमेल के जो कुछ हमारे रिलीजियस पर्सपेक्टिव से कुछ एरिया में लोग करते हैं, उनकी जो भावनाएं हैं भी जो फीमेल को उनके जो सेक्सुअल ऑर्गन को वहाँ पर क्या क्या कट लगाते हैं वो उसको क्या कहते हैं, उसके ज़्यादा प्योरिटी आएगी उनमें, जो भी उनके अंदर बैड हैबिट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। उसके बारे में है जी, ये एक नेगेटिव इवल है हमारी सोसाइटी में। Okay, so that's why United Nation के द्वारा बताया गया अभी हम लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाएंगे, इसको कम्प्लीटली हम रेडिकेट ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। 2003 में इसको स्टार्ट किया गया था। थीम क्या है? Partnership with the men and boy to transform the social and gender norms to end the हमारी female genital mutilation. So maximum आपको पता होगा, इसको ख-, खतना कहते हैं हिंदी में, खतना, ठीक है।
नेक्स्ट भाई, और अगर देखें हम कुछ और हमारे इंपॉर्टेंट डेज, फर्स्ट फरवरी को हमने सेलिब्रेट किया था international coast guard day. Second February को हमने किया था बैटल, वर्ल्ड वेटलैंड डे, जो कि 1971 में एक हमारी मीट हुई थी कहाँ पर, रामसर में, ईरान में। जो रामसर जो कन्वेंशन हुई थी वेटलैंड्स को लेकर, उनको प्रोटेक्ट करने को लेकर, सो दैट्स वाई उसको कमेमोरेट करने लगे हम वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में। इंडिया में कितनी है, 75 है। नेक्स्ट भाई, देन उसके बाद में हमारी जो फोर्थ फेब को हमने सेलिब्रेट किया था international day of the human हमारी फ्रटर्निटी, जो भाईचारे को लेकर, लोगों के बीच में एक पीस को मेंटेन करने को लेकर ये स्टार्ट हुआ था। ठीक है जी, सो नेक्स्ट चलते हैं। राफेल ग्रुप न्यूज़ में था, India, US, UAE, United Arab Emirates and France, तीनों का ग्रुप है, हाल ही में न्यूज़ में था। क्यों? तीनों की जो राफेल जो एक एयरक्राफ्ट है, फाइटर एयरक्राफ्ट है, जो कि डिसोल्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया था फ्रॉम दी फ्रांस, ये सभी कंट्रीज उसको यूज करती है, तीनों कंट्रीज। सो अभी इन्होंने बातचीत क्यों की, क्यों एग्रीमेंट किया, जहाँ पर U S D hundred billion, hundred billion dollar की कहते हैं वो जो ट्रेड को बढ़ाएंगे 2030 तक। साथ ही में यहाँ पर सोलर एंड न्यूक्लियर एनर्जी को लेकर पार्टनरशिप करेंगे, क्लाइमेट चेंज के लिए काम करेंगे और मिलिट्री हार्डवेयर एक दूसरे के बीच में ज्वाइंट प्रोडक्शन करने की हेल्प कोशिश करेंगे। सो ठीक है, ये इनके मोटिव्स हैं। सो इंपॉर्टेंट ग्रुप बन चुका है राफेल ग्रुप, पूछ सकते हैं कौन सी कंट्रीज इसमें नहीं है। देन यहाँ पर आपने सुना होगा I two U two previous year news में था, क्योंकि यहाँ पर India, Israel, UAE and USA ने पार्टिसिपेट किया था। ठीक है जी। सो फर्स्ट मीट कहाँ पर हुई थी? इसराइल में, एक वर्चुअल फॉर्मेट के जरिए। ठीक है, और इसको वेस्टर्न क्वाड के नाम से जानते हैं, वेस्टर्न क्वाड। क्वाड तो सभी को पता होगा, जो यहाँ पर Japan, Australia, India and USA participate करते हैं, जो मेरी चाइना को टैकल करने के लिए जो ग्रुप स्टार्ट हुआ था, जो कि शिंजो आबे जापान के पहले प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी ये अहम भूमिका थी। और इनके द्वारा एक एक्सरसाइज की जाती है, उसका नाम है मालाबार एक्सरसाइज। एक मालाबार नाम का कोस्ट भी है इंडिया में, जो कि गोवा से लेकर केरल तक पड़ता है, समझे भाई। चले आगे। सो नेक्स्ट, अब स्पोर्ट्स की फील्ड में देखो शाही संजय जो कि न्यूज़ में थे। अभी जो Indian national car racing championship हुई थी 2023 की, उसमें इन्होंने नेशनल चैंपियनशिप को जीत लिया in the category of, in the class of M R F formula 2000 में। सो इंपॉर्टेंट है भाई, तो इंपॉर्टेंट तो है, ठीक है। देन आप ध्यान में रखिए एक F I, F I A जो फॉर्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप होगी, कहाँ पर होगी? हैदराबाद में, उसका फोर्थ फेज। ठीक है जी। नेक्स्ट चलते हैं, एक हमारी national beach snooker champion soccer championship हुई थी जिसको केरला ने जीत लिया था अभी हाल ही में, ठीक है। सो नेक्स्ट भाई, जहाँ पर रिटायरमेंट को लेकर है रैपिल बराने जो कि एक फुटबॉल प्लेयर थे, उन्होंने अनाउंसमेंट की अपनी रिटायरमेंट को। कहाँ से बिलोंग करते हैं? फ्रांस से, ठीक है जी। सो ये फोर्थ प्लेयर हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप को भी जीत लिया, साथ ही में चैंपियन लीग को भी जीत लिया इन द सेम ईयर में। सो ध्यान में हमें रखना नहीं है, ओनली नेम ध्यान में रखियो, फुटबॉल से बिलोंग करते हैं, from the France, retirement announce कर दी। और देन हाशिम अमला जो कि साउथ अफ्रीका के प्लेयर थे, उन्होंने भी रिटायरमेंट की थी अनाउंस। मुरली विजय जो कि इंडियन प्लेयर है, क्रिकेट से बिलोंग करते हैं, उन्होंने की थी। जो हाशिम अमला है ये भी क्रिकेट से बिलोंग करते हैं भाई। देन मिताली राज जो क्रिकेट से बिलोंग करते हैं, उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस की थी फ्रॉम द इंडिया से। नेक्स्ट यहाँ पर सानिया मिर्जा जो कि हमारी टेनिस की फील्ड से बिलोंग करती हैं, उन्होंने भी रिटायरमेंट अनाउंस की थी प्रीवियसली। ओके, सो इंपॉर्टेंट है सभी, ये ध्यान में रखियो। नेक्स्ट चलते हैं। देन इंडियन रेलवे के द्वारा जोप नाम की एक, जहाँ पर फूड डिलीवरी को लेकर एक व्हाट्सएप फूड डिलीवरी फैसिलिटी को प्रोवाइड किया गया। कहाँ पर जो पैसेंजर्स हैं हमारे, उनको ये प्रोवाइड की जाएगी, वो अपनी जो व्हाट्सएप के जरिए अपना फूड को मंगा पाएंगे, मीन्स के ऑर्डर कर पाएंगे, समझे भाई। सो एक ही हमारी केटरिंग को अच्छी करने को लेकर, ई केटरिंग सर्विस प्रोवाइड करने को लेकर ये स्टार्ट हुआ। Next Bharat Gaurav tourist train अभी हाल ही में स्टार्ट हुई, जो कि गारबी गुजरात, जो गुजरात के गौरव को दिखाने के लिए सभी को हेल्प करेगी। यहाँ पर ना सभी में, यहाँ पर दिल्ली सफदरजंग से स्टार्ट, जंग से स्टार्ट होगी रेलवे स्टेशन से, और जो गुजरात में सभी साइट्स हैं, स्टैचू ऑफ यूनिटी, चंपारण जो आर्कियोलॉजिकल पार्क है, यूनेस्को की जो भी साइट्स है वहाँ पर, देन कुछ और जैसे अक्षरधाम टेम्पल, सब हमारा सबरी माता आश्रम, मोढेरा सन टेम्पल जो इम्पोर्टेंट है भाई। मोढेरा सन टेम्पल कहाँ पर है आप उससे पूछ सकते हैं, कहाँ पर है? गुजरात में। कोणार्क सन टेम्पल कहाँ पर है? इन दी उड़ीसा। नेक्स्ट रानी की बाग जो कि यूनेस्को की साइट है, उसको साथ ही में सोमनाथ टेम्पल, हमारा नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, द्वारिकाधीश टेम्पल, सभी एरिया को यहाँ पर करती हुई लोगों को दिखाती हुई चली जाएगी। एट दिन का ये इसका टूर होगा भाई, एट डे का। आपको पता होगा एक गंगा विलास नाम का, गंगा विलास के स्टार्ट किया गया था फ्रॉम दी वाराणसी, जो कि हिंदी असम तक जाएगा थ्रू बांग्लादेश, ठीक है। सो ये भी इंपॉर्टेंट था, आपको ध्यान में रखना चाहिए। इंडिया का जो क्रूज है ये सबसे बड़ा, सो जिसका फिफ्टी डे तक का इसकी जर्नी है, फिफ्टी डे तक की, ठीक है। नेक्स्ट, अभी जुपिटर न्यूज़ में था, क्यों न्यूज़ में था? अपने आप तो नहीं आया होगा, हमने ही देखा इसको। इसके अब हमने नाइन, जो ट्वेल्व न्यू मून्स को यहाँ पर डिस्कवर किया, अब इसके मून हो चुके हैं नाइन्टी टू मून्स। सो सबसे ज़्यादा मून वाला हमारा प्लेनेट बन चुका है जुपिटर, फिर से वापस आ चुका है अपने स्थान पर। सैटर्न के कितने एट्टी थ्री, अब मून हो चुके हैं जुपिटर के नाइन्टी टू। सो भाई, लेकिन एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हम इसको ज़्यादा नहीं रख सकते। क्यों? अगर आज आपका पेपर हो भाई मंथ के अंदर अंदर, तब यहाँ से अगर क्वेश्चन बनेगा तब नाइन्टी टू नहीं होगा, वो, वो होगा सैटर्न वहाँ टिक लगेगा, ठीक है। सो ध्यान में रखिए इस बातों को। अगर थोड़ा सा लेट हो जाता है देन देन यहाँ वहाँ पर क्या हो सकता है, वहाँ पर चेंज हो सकता है इसको। वैसे तो ऐसा क्वेश्चन नहीं बन सकता क्योंकि ये कंट्रोवर्शियल है। अगर कल को ये अगर आपने टिक लगा दिया देन एक कंट्रोवर्सी बन जाएगी क्वेश्चन के लिए। सो ध्यान में रखियो 92 यहाँ पर मून हो चुके हैं भाई, ठीक है। सो हमारे सैटर्न के कितने 83। मून क्या क्या होते हैं, जो एक हमारी एक नेचुरल सैटेलाइट होती है उसको कहते हैं मून, ठीक है। नेक्स्ट, अब सोलर सिस्टम के बारे में कुछ हमारे क्वेश्चंस हैं, मैं आपको वन लाइनर की फॉर्म में लेकर आया हूँ, प्लीज़ इनका आंसर करने की कोशिश करना। हॉटेस्ट प्लैनेट कौन, कौन सा है हमारा, वो है हमारा वीनस। लार्जेस्ट प्लैनेट कौन सा है हमारा, वो है जुपिटर। स्मॉलेस्ट कौन है, Mercury. Sister of the earth किसको कहते हैं, वीनस को कहते हैं। रेड प्लैनेट कौन सा है भाई, मार्स है। क्लोजेस्ट गैलेक्सी कौन सी है हमारी मिल्की वे गैलेक्सी की, वो एंडो, हमारा एंड्रोमेडा, एंड्रोमेडा है, जो रोटेट करते हैं अपोजिट डायरेक्शन में, मीन्स कि क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं। जैसे सभी हमारी अर्थ है एक एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करती है, लेकिन कुछ हमारे प्लैनेट्स हैं जो क्लॉकवाइज करते हैं, कौन कौन से, वो Venus and Uranus. Next, nearest star to the earth कौन सा है, वो है हमारा सन। सन क्या है, एक स्टार है। देन क्लोजेस्ट प्लैनेट कौन सा है सन की, वो है मरकरी। जो ब्राइटेस्ट प्लैनेट कौन सा है हमारी सोलर जो मिल्की वे का, वीनस है। Then morning star and evening star किसको कहते हैं, वीनस को कहते हैं भाई। नेक्स्ट, वील्ड प्लैनेट जिसको ये कवर है मीन्स कि प्रॉपरली उसको कहते कौन सा है, वो वीनस है। ट्विंस ऑफ द अर्थ किसको कहते हैं, वो भी क्या है, वीनस है। सो वीनस मोस्ट इंपॉर्टेंट बन चुका है यहाँ पर। देन स्टडी ऑफ मून किसको कहते हैं हम, सेलेनोलॉजी को, सेलेनोलॉजी को स्टडी ऑफ मून हम कहते हैं भाई। सो सभी जो मुझे लगता है भी यहाँ से इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर की फॉर्म में है, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है morning star, evening star. So ध्यान में रखिए इनको, सभी फैक्ट है भाई, जल्दी जल्दी कंप्लीट भी हुआ और आपको पता भी चला। Then third Khelo India winter games कहाँ पर हेल्ड होंगी, सो बताइए। सो ये कहाँ पर होंगी, इन दी जम्मू एंड कश्मीर में। सो आज की वीडियो यहीं तक कंप्लीट करते हैं। कुछ अच्छा लगे तो बताना, कुछ बुरा लगे वो भी बताना, क्योंकि आपकी जो फीडबैक है उसके जरिए ही हमें पता चलेगा कि आज क्या अच्छा लग रहा है, क्या बुरा लग रहा है। देन हम उसमें चेंजेस लाने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो में कुछ भी डाउट लगे तब भी पूछ लेना। सो करेंगे स्टार्ट भाई, चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ भाई। Bye bye, don't forget to subscribe our YouTube channel. Bye bye.